दोस्तो इस बीडियो में आपको जानकारी देने जा रहे हैं कि आप लोग अपना फोटो को रिसाइज कैसे करेंगे और पाशपुट साइज फोटो कैसे बनाएंगे फोटो को तो आएए इस बीडियो में बने रही है मैं आपके साथ सेयर कर रहा हूँ सबसे पहले नमर तो आप अपने कैमरा से जो भी हो पिक्चर वो capture कीजिए इसके बाद simply आप लोगों को इसको crop कर लेना है पहले तो ये देख लेना है कि आपने जो picture किलिक किया है वो साफ है या नहीं इसके बाद आपके mobile में टूल होता है crop का उसे आप लोग अपना crop कर लीजिए crop करने के बाद यहाँ पे adjust का tool दिया गया है simply आप लोग अपना photo को crop करते हुए अपना इसे adjust कर लेना है इड्जेस्ट करने के बाद इसे सेव करने के बाद आप चाहे दीं कि यह कितने kind is कई अब ओर हुआ यह का सफोट कर देख सकते हैं चलिए इसे कंप्रेस करने के लिए आप जो को image compressor 20KB, ये आपको 50KB करना है, तो 50KB या 100KB करना है, इसके बाद फर्स नमबर पर जो भी वेबसाइट आता है, उस पे आप करने के बाद आपको यहाँ पे फोटो को अपना सेलेक्ट कर लेना है, जो भी फोटो आपने क्रॉट किया है, और एजेस्ट करके उसे आप लोग य 20KB, 50KB, 100KB, 200KB जितना का एड़ेस्ट करना चाहते हैं आपको यहाँ पर एड़ेस्ट कर लेना है और करने के बाद इसे सेव कर लेना है तो हम यहाँ पर 50KB के अंदर का फोटो बना रहे थे तो यह देख सकते हैं आप लोग मेरा यह 50KB से अंदर का हो गया है 46KB का यह इस परकार से आप लोग चाहे उतना केवी का फोटो बना सकते हैं अगर आपका फोटो 2MB का है या 1.5MB का है या 800KB का है अगर उसको रिसाइज करके 10KB या 20KB या दोस्तो 30KB या 50KB या 50KB या 100KB के वीच में आपको कनवर्ट करना है तो इसके लिए हमने आपको बताया कि गूगल पे जाईए सर्च कीजिए इमाइज कॉम्परेसर अगर 20KB का बनाना है तो 20KB या 50KB का बनाना है तो 50KB और इसके बाद सर्च कर दीजिए और फर्स्ट नमर पर जो भी वेबसाइट आता है उस पे किलिक किजिए किलिक करने के बाद आप लोग को फोटो हमाँ पे अपलोड करना है करने के बाद आपको हमाँ पे रिसाइज का आप्सन मिलेगा सिर्पली आप लोग को रिसाइज कर लेना है